अब यहाँ पे बोलते हैं इन जनरल, अभी तुमने देखा इंडिपेंडेंट डायरेक्टर लिस्टेड कंपनी के लिए कितने बोले, लिस्टेड कंपनी के लिए बोला है 1/3 of the director to be independent director. पर अगर ये लिस्टेड कंपनी वो है जिसपे LODR के रेगुलेशन लगते हैं, तो बोलता है अगर तुम्हारा चेयरमैन नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, नॉन एग्जीक्यूटिव मतलब इंडिपेंडेंट ही हुआ ना, इंडिपेंडेंट नहीं बोलना चाहिए, पर हाँ कंपनी के डे टू डे वर्किंग में उसका कोई काम धंधा नहीं है, तो बोलते हैं कि अगर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर चेयरमैन जो है तुम्हारा चेयरमैन तुम्हारा नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, तो ऐसे केस में एक काम करो 1/3 ही रहने दो, तुम टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर के 1/3 डायरेक्टर ही इंडिपेंडेंट रहने दो। लेकिन अगर खुद चेयरपर्सन ही इन्वॉल्व है day to day activity of the company में, चेयरपर्सन खुद ही क्या है डे टू डे एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, इसका मतलब वो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, तब कम से कम हमको 50% डायरेक्टर, 1/5 के, अ, हाफ क्या होता है 50%, कम से कम हमको आधी जनता क्या चाहिए इंडिपेंडेंट। समझो ना कैप्टन ही अगर इन्वॉल्व है तो बायस तो हो सकता है ना, पर अगर कैप्टन खुद इन्वॉल्व नहीं है डे टू डे एक्टिविटी में तो ठीक है 1/3 रहने दो। नहीं अगर कैप्टन इन्वॉल्व है तो 1/3 नहीं रहने दे सकते, तब तो हमको आधी जनता क्या चाहिए नॉन तुम्हारी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर चाहिए। मैम चलो हमारा जो चेयरपर्सन था ना वो नॉन एग्जीक्यूटिव ही था, लेकिन वो पता है किसका रिलेटिव है, प्रमोटर का, या फिर रिलेटेड टू प्रमोटर है, या तो खुद ही प्रमोटर है या फिर रिलेटेड टू प्रमोटर है। लो भाई कान इधर से पकड़ो या उधर से, भले ही वो खुद नॉन एग्जीक्यूटिव है लेकिन रिश्तेदारी कहाँ जा रही है, सीधे प्रमोटर से, या फिर खुद ही प्रमोटर है। ऐसे केस में भी हमको फिर आधी जनता क्या चाहिए, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर। तो एमसीक्यू का पक्का पक्का पॉइंट है ये, अगर एक लिस्टेड कंपनी है LODR रेगुलेशन लगते हैं तो आंख बंद करके 1/3 मत करके आना, तुमको देखना पड़ेगा चेयरपर्सन के हाल क्या है, चेयरपर्सन क्या एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, अगर एग्जीक्यूटिव है तो आधी जनता तुम्हारी इंडिपेंडेंट रहेगी। मैम नॉन एग्जीक्यूटिव लेकिन खुद ही प्रमोटर है या फिर रिलेटेड टू प्रमोटर है, फिर तुम्हारी आधी जनता क्या रहेगी, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर रहेगी। तो इसीलिए इसको डायरेक्टर के बाद करा जाना चाहिए, क्योंकि लिस्टेड कंपनी के लिए ही लगता है, और वो लिस्टेड कंपनी जिसमें ये जो रटंत विद्या है ना, ये सारी सिक्योरिटी में से एक भी चीज होगी तब जाके तो ये प्रोविजंस लगने स्टार्ट होंगे। मैम सेक्शन 8 कंपनी जब प्रॉफिट का काम ही नहीं है तो सेक्शन 8 कंपनी पे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की जरूरत क्या है? और ऐसा तुमने कहाँ पे भी पढ़ा है, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर में भी पढ़ा है कि सेक्शन 8 कंपनी को इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। वहां एक और चीज लिखी है, सेक्शन 8 के अलावा किसको रिक्वायरमेंट नहीं है?
Government company.
हम्म,
गवर्नमेंट।
वहां पे क्या लिखा है, डॉर्मेंट कंपनी। एक डॉर्मेंट कंपनी के लिए भी वैसे ही तो स्पेसिफाइड अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन कुछ चल नहीं रहे उनके, तो करोगे क्या इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अपॉइंट करके? अब फिर से एक चीज क्या बोलता है, यहाँ पे एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अपॉइंट करना चाहते हो, मिनिमम एज 21 चाहिए। याद करो एग्जीक्यूटिव की तो ऐसे भी मिनिमम एज 21 ही है, याद आ रहा है? सुमित को थोड़ा ज्यादा याद आना चाहिए क्योंकि उसने रिसेंटली किया है कि एग्जीक्यूटिव की मिनिमम,
एटीन एटीन हाँ, नॉन एग्जीक्यूटिव की एटीन और एग्जीक्यूटिव की ट्वेंटी वन।
हाँ तो यहाँ पे मिनिमम एज एग्जीक्यूटिव की कितनी है, 21 है, लेकिन वहां पे लिखा कहीं नहीं है एक्ट में कि नॉन एग्जीक्यूटिव की 18 होनी चाहिए, पर हमको डिन से समझ में आया था, कॉन्ट्रैक्ट, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से समझ में आया था कि एक 18 साल का बच्चा ही कॉन्ट्रैक्ट में जा सकता है, डिन अप्लाई कर सकता है। सार्थक ध्यान पूरा इधर रखना। तो नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो है तुम्हारा, ऐसे तो अगर तुम किसी लिस्टेड कंपनी में अपॉइंट करो 18 साल की उम्र चाहिए भाई साहब की, लेकिन वो लिस्टेड कंपनी जिसपे LODR REGULATION है तो आंख बंद करके 18 मत टिक करके आना, तुम्हारी यहाँ पे भी 21 साल हो जाएगी उम्र नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की भी। तो तुमको समझना पड़ेगा LODR कंप्लीटली रटना है, लेकिन जब बात आती है किसकी, एक लिस्टेड कंपनी की, तो देखो भाई अगर LODR लग रहे हैं तो फिर LODR की स्पेसिफिक रेगुलेशंस लगेंगे, इसका मतलब वहाँ नॉन एग्जीक्यूटिव भी 21 साल का होना चाहिए कम से कम, एग्जीक्यूटिव तो वैसे भी हमेशा से क्या है 21 की उम्र उसकी मिनिमम ही है। मैम नॉर्मल लिस्टेड कंपनी हुई तो नॉर्मल मतलब जिसपे LODR REGULATION नहीं लगते, नहीं लगते तब भी एग्जीक्यूटिव का 21 साल थी, और नॉन एग्जीक्यूटिव एक्ट में कहीं नहीं लिखा, पर डिन तो 18 साल में ही ले पाओगे और डिन बिना तुम डायरेक्टर नहीं बन पाओगे। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बोलता है 18 साल से छोटा बच्चा माइनर होता है, वो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं कर सकता। तो यहाँ पे इसका मतलब हमें समझ में आया था एक डायरेक्टर की उम्र 18 तो कम से कम होनी चाहिए। तो नॉर्मल लिस्टेड कंपनी के लिए 18 है और यहाँ पे LODR के लिए नॉन एग्जीक्यूटिव का भी कितना है, 21। मैम एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का, एग्जीक्यूटिव तो मैक्सिमम 70 साल के ही हो सकते हैं, उसके ऊपर अपॉइंट करना है तो स्पेशल रिजोल्यूशन चाहिए। यहाँ मेंशन नहीं किया पर ऑटोमेटिक एप्लीकेबल हो गया। लेकिन मैम नॉन एग्जीक्यूटिव 75 यहाँ पे दी है, पर नॉर्मल लिस्टेड कंपनी में नॉन एग्जीक्यूटिव की कोई एज लिमिट नहीं है। तो ये चीजें कितनी पर्टिकुलरली याद रखनी पड़ेगी कि LODR में मैक्सिमम लिमिट है नॉन एग्जीक्यूटिव की, पर मैम एग्जीक्यूटिव की तो देख ही नहीं रखी, तो वो ऑटोमेटिकली कहाँ से उठ के आएगी, फिर तुम्हारे सेक्शन 196 सबसेक्शन 3 से उठ के आएगी और वो बताएगा कि वहां पे 70 की उम्र है। फिर 70 के ऊपर किसी को एग्जीक्यूटिव बनाना चाहते हो तो वहां पे लिखा है special resolution and central government की परमिशन।
फिर इसके बाद मैम अगर कभी कोई वैकेंसी हो जाए तो वही, अगर वैकेंसी है तो आपको क्या करना है, तीन महीने के अंदर फिल करना है। मैम वैकेंसी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की है, तीन महीनों के अंदर उसको फुलफिल कर लो। फिर मैम मीटिंग होगी, कितनी मीटिंग करना है, वही नॉर्मल चार मीटिंग तो करो कम से कम साल में एक बार, लेकिन गैप कितना होना चाहिए मैक्सिमम वन ट्वेंटी डेज का। फिर
इसमें तीन चैप्टर का हो गया ना।
किस,
डायरेक्ट डायरेक्टर में सेवेंटी ईयर वो चैप्टर में आ गया सेबी में सिक्सटी फाइव ईयर आ गया इसमें सेवेंटी फाइव
हाँ वहां पे लेकिन चेयरपर्सन है, वहां पे तुम्हारे सेबी में सेंट्रल गवर्नमेंट के नॉमिनेटेड मेंबर्स वगैरह वहां पे डायरेक्टर नहीं है कोई।
मेंबर का सिक्सटी फाइव
हाँ वहां मेंबर्स हैं। तो यहाँ पे बोल रहे हैं चार कम से कम बोर्ड मीटिंग चाहिए, मैक्सिमम 120 दिन हो सकते हैं भैया गैपिंग, इससे ज्यादा नहीं। अब ये फिर important, membership of a committee, किसी भी डायरेक्टर को अगर मेंबर बनना है तो वो बोलते हैं तुम किसी भी दस कंपनी में क्या बन सकते हो, मेंबर बन सकते हो। चेयरपर्सन बनना है तो पांच कंपनी में मेंबर बनना है, दस कंपनी में बनो। चेयरपर्सन बनना है कितनी कंपनी में बनोगे, सिर्फ और सिर्फ पांच कंपनी में बन सकते हो। मैम कभी ऐसा है कैसा है कि ऑडिट कमिटी है, ऑडिट कमिटी तीन ऐसी ऑडिट कमिटी है जिसमें हम चेयरपर्सन है, तो अगली किसी दो में ही तुम और क्या हो सकते हो, चेयरपर्सन, और अगली और पांच ले लो, लेकिन फिर वहां सिर्फ मेंबर रहना, तुम क्या नहीं रह पाओगे, चेयरपर्सन नहीं बन पाओगे। मतलब मैक्सिमम तुमको क्या है, पांच जगह पे चेयरपर्सन बन सकते हो किसी कमिटी में, लेकिन मेंबर बनना है तो ओवरऑल मेंबरशिप कितने की है, दस, सिर्फ कितना है, दस। मैम इंडिविजुअल है क्या, कैसे इंडिविजुअल की ऑडिट कमिटी के दस, नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमिटी, अरे कैसी बात कर रहे हो, ओवरऑल दोनों को मिला के दस की लिमिट दी है, और चेयरपर्सन की भी ओवरऑल कमिटी को मिला के बोला कि मैक्सिमम कितने कमिटी में चेयरपर्सन बन सकते हो, पांच। अब LODR जब तुम पे लग ही रहा है तो ऑब्वियसली वो कुछ कंप्लायंसेस करवाएंगे। फिर से अब तुमको ये डायरेक्टली पूछा जाता है क्वेश्चन एमसीक्यू में भी, और रिसेंटली तो as far as I remember ये तो क्वेश्चन में ही पूछा हुआ था, तुमको केसेस दिए थे और बताना था कि कितनी रिपोर्टिंग कब कब करनी पड़ेगी, कितनी जल्दी करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे वन टाइम कुछ कंप्लायंसेस होते हैं, कुछ कंप्लायंस क्वार्टरली होते हैं, और कुछ कंप्लायंसेस आपके क्या होते हैं, एनुअली होते हैं। तो मतलब एक LODR लगने वाली कंपनी को जीवन में एक बार कुछ कंप्लायंसेस करने हैं, क्वार्टरली कुछ कंप्लायंसेस करने हैं, कुछ कंप्लायंसेस क्या करने हैं, एनुअली करने हैं। जीवन में एक बार उसको क्या करना है, कंपनी सेक्रेटरी अपॉइंट करना है। मैम क्या करेंगे कंपनी सेक्रेटरी अपॉइंट करके, यही तो वो है करता धरता जो पूरा कंप्लायंसेस चेक करेंगी। तो appoint for the compliance, compliance officer बोलते हैं इनको कि एक कंपनी सेक्रेटरी अपॉइंट करो। इन शॉर्ट सिर्फ याद रखो कंपनी सेक्रेटरी कंप्लायंस देखती है, कभी तुम्हें एमसीक्यू में आया तो पता होना चाहिए कंपनी सेक्रेटरी का काम है LODR के कंप्लायंसेस चेक करना।
बोलते हैं हर एक कंपनी जिसपे LODR REGULATION लगते हैं उसको शेयर ट्रांसफर एजेंट अपॉइंट करना पड़ेगा, चाहे अपने घर में अपॉइंट करो, घर मतलब अपने ऑफिस में, या फिर किसी एजेंट को अपॉइंट करो, चाहे तुम आउटसोर्सिंग करो शेयर ट्रांसफर की या फिर खुद का एक डिपार्टमेंट खोलो, but there should be a share transfer agent. मतलब शेयर ट्रांसफर की आपकी प्रॉपर क्या होनी चाहिए, सुविधा तो होनी ही चाहिए। क्वार्टरली क्या है, बोलते हैं तुम्हें कम से कम 21 working days, this is to be noted. यहाँ लिखा है कि जैसे ही क्वार्टर एंड होता है, अप्रैल मई जून एंड, जून एंड हुआ, उससे 21 दिन के अंदर मुझे क्या करना है, इन्वेस्टर ग्रेवियंस रिपोर्ट देनी होगी। लोगों के दुख आए हैं, उन दुखों की पूरी रिपोर्टिंग बना के देनी है कि वही ये, ये इन्वेस्टर ग्रेवियंसेस हैं। यहाँ लिखा है 21 डेज और यहाँ लिखा है 21 वर्किंग डेज, दोनों में फर्क है। वर्किंग डेज में संडे नहीं आते, वर्किंग डेज में कहीं स्ट्राइक हो गई नहीं आती, वर्किंग डेज में कोई छुट्टी है वो नहीं आता। जब जब हमारे यहाँ काम हो रहा है उसको वर्किंग डेज काउंट किया जाता है। पर यहाँ पे क्या लिखा है, 60 डेज, मतलब संडे भी काउंट करो, हॉलीडे भी काउंट करो, हमने सिर्फ 60 डेज लिखा है। तो अगर जल्दबाजी में लिखते लिखते तुमने वर्किंग डेज को डेज लिख दिया और डेज को वर्किंग डेज लिख दिया, कितना भी सही कर लो तुम्हारा तो आंसर गलत पे डेज लिखने पड़ेंगे, ठीक है। तो बोलता है जैसे ही क्वार्टर एंड हुआ इन्वेस्टर का ग्रेवियंस रिपोर्ट दो। मैम इन्वेस्टर ग्रेवियंस रिपोर्ट में क्या आएगा, वो कंप्लेन जो अभी तक हम सॉल्व नहीं कर पाए, ओपनिंग, और नई कंप्लेन्स आ गई वो जो हमने सॉल्व कर दी। डोंट यू थिंक कि ये क्या है, opening stock plus purchase minus closing, ये वैसा ही नहीं चल रहा। तो यहाँ पे करा क्या है, नया पुराना कितना पेंडिंग है, नया काम कितना आया, कितना रिजॉल्व हुआ, बच गया तुम्हारा क्या पेंडिंग काम पूरा तुम्हारा क्या बचे, बच जाएगा। तो क्वार्टरली आपको क्या करना है, 21 वर्किंग डेज के अंदर क्या करना है, तुम्हें इन्वेस्टर ग्रेवियंस रिपोर्ट देनी है, पहली चीज। फिर कॉर्पोरेट गवर्नेंस की भी क्या करो, रिपोर्ट दो, कितने दिन में देनी है, 15 दिन। जैसे ही क्वार्टर एंड हो 15 वर्किंग डेज में कंप्लीटली लर्न करो कौन सी चीज 15 दिन में जाती है, कौन सी चीज 21 में। अब इसमें भी 21 में दो रिपोर्ट जा रही है, एक शेयर होल्डर पैटर्न की रिपोर्ट और एक सिक्योर, सिक्योरिटी होल्डिंग पैटर्न की रिपोर्ट। एक इन्वेस्टर ग्रेवियंस 21 दिन में जाता है और एक शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है और सिक्योरिटी होल्डिंग कितना है वो भी 21 दिन में ही जाता है।
पैंतालीस दिन में क्या जाएगा? फाइनेंशियल रिजल्ट। हर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट तुम्हारे 45 दिन में जाने चाहिए और साथ में ईयर टू डेट भी फाइनेंशियल रिजल्ट जाने चाहिए। ईयर टू डेट मतलब अप्रैल, मई, जून। पहला तो इस क्वार्टर का एक मेरा क्या जाएगा? फाइनेंशियल रिजल्ट। फिर इसके बाद जुलाई, अगस्त, सितंबर, फिर इस क्वार्टर का क्या जाता है? फाइनेंशियल रिजल्ट। अब एक रिपोर्ट कहाँ से जाएगी? ये अप्रैल से सितंबर तक की एक और रिपोर्ट जाएगी। तो बोलते हैं ईयर टू डेट भी एक रिपोर्ट चाहिए टिल डेट, और साथ साथ में क्या चाहिए? क्वार्टर वाइज भी हमको क्या चाहिए? रिपोर्ट चाहिए। कितने दिन में? क्या लिखा है? Within forty five days. Now they have not written working days, क्योंकि ऑलरेडी बहुत टाइम है, पैंतालीस दिन बहुत है, डेढ़ महीना दिया है, तो उसमें तुम वर्किंग अलग करोगे तो और टाइम निकल जाएगा, इसलिए क्या बोलते हैं? डेज। और क्या देना होता है साथ में? Statement of deviation and variation. जैसे ही क्वार्टर एंड हुआ, कोई डेज नहीं लिखे, मतलब जहां क्वार्टर एंड हुआ कुछ चीजों से डेविएट किए होगे तुम, कहीं जगह पे तुम्हारा कैलकुलेशन में वेरिएशन आ रहा होगा, तो इसकी भी क्या दो, इसको मैं बोलूं एक्सेप्शनल रिपोर्ट दे दो। जहां जहां पे एक्सेप्शन आ रहा है उन एक्सेप्शन की क्या चाहिए, इनको रिपोर्ट चाहिए। ये सारी चीजें तुमको देनी पड़ेगी। अब एनुअली क्या देना है? एनुअली कुछ नहीं देना है, फाइनेंशियल रिपोर्ट देनी है ऑडिट रिपोर्ट के साथ, और साथ साथ में एनुअल रिपोर्ट देनी है। Financial result annual report, financial result annual report देनी है, और ये एनुअल रिपोर्ट वेबसाइट पे भी लगानी पड़ेगी। याद करो हर लिस्टेड कंपनी जिसकी एक वेबसाइट है उसको वेबसाइट पे अपनी रिपोर्ट लगानी होती है। कब तक? Not later than date of dispatch of annual report and notice to security holder. बोलता है कि तुमको क्या करना है, वेबसाइट में कब तक लगाना है भाई। अब एनुअल रिपोर्ट तो डिस्पैच होने जा रही है, उससे पहले तो कम से कम वेबसाइट पे लगा लो कि ये हमारी रिपोर्ट है। या फिर सिक्योरिटी होल्डिंग के जो नोटिस जा रहे हैं कि ऐसे सिक्योरिटी होल्डर्स को जो नोटिस जाता है कि भाई ये रही रिपोर्ट, तो उनका उन तक पहुंचे उससे पहले तुम्हारी वेबसाइट पे क्या होना चाहिए, ये लग चुका होना चाहिए। फिर मैम 21 दिन पहले क्या करना होगा, बोर्ड मीटिंग के 21 दिन पहले डॉक्यूमेंट एंड इंफॉर्मेशन ये सारे शेयर होल्डर्स को पहुंच जाने चाहिए। भाई तुम मीटिंग, सॉरी मीटिंग लिखा है, जनरल मीटिंग, कोई भी मीटिंग हो जनरल मीटिंग, उससे 21 दिन पहले तो उनको पहुंचा दो। कभी उनको कोई डाउट हो, कुछ पूछना हो तो पूछेंगे तो सही हमसे मीटिंग में। तो ये एनुअल, ये जो बोला है ना नोटिस जाएगा सिक्योरिटी होल्डर्स को, एनुअल रिपोर्ट जाएगी, तो बोलता है कि 21 दिन पहले ही क्या हो जाना चाहिए, चली जानी चाहिए।
ये कंप्लायंस किसके हो गए? वन टाइम सीएस को अपॉइंट करना, एक बार ही शेयर ट्रांसफर एजेंट अपॉइंट करो, क्वार्टरली इन्वेस्टर ग्रेवियंस है और share holder pattern, security holding pattern, corporate governance की रिपोर्ट और फाइनेंशियल रिजल्ट्स। फाइनेंशियल रिजल्ट में याद रखो quarter as well as year to date. साल में एक बार तुम्हें financial result and audit report ही देनी है और ये एनुअल रिपोर्ट देनी है। Financial result, audit report, annual report. Annual report को वेबसाइट पे लगा दो, किससे पहले? इससे पहले कि किस तक पहुंचे आपकी एनुअल रिपोर्ट रिलीज हो या फिर शेयर होल्डर्स को क्या जाए, नोटिस जाए, उससे पहले वेबसाइट पे जाना चाहिए। और ये सारी चीजें शेयर होल्डर्स को कम से कम 21 दिन पहले, मीटिंग के 21 दिन पहले पहुंच जानी चाहिए। ठीक है, अब ये पूरा एंटायरली कहाँ पे 15 दिन है, कहाँ 45 दिन है, कहाँ 21 दिन है, कहाँ वर्किंग डेज है, कहाँ पे डेज है, ये याद करते करते ही याद होगा। और मैं कहूंगी EXAM के मतलब पहले तो एक बार पढ़ लो, पर EXAM वाले दिन जो सुबह का टाइम होता है ना, जो ऐसे छोटे मोटे चैप्टर, ये सिर्फ 4 पेज का है, इफ यू सी ना, सिर्फ 4 पेज का ही है, उस वक्त याद करना, तब ताजा ताजा याद रहेगा। ठीक है, पर तब जब सब कुछ अच्छा कर चुके तब ऐसा करना कि वहां पे याद करो। अब कुछ चीजों का प्रायर इंटीमेशन स्टॉक एक्सचेंज को दो। क्यों भाई, हमने तुमको LODR REGULATION अप्लाई ही इसलिए किए कि हर लॉ एंड रेगुलेशन का कंप्लायंस होना चाहिए। तो हमको स्टॉक एक्सचेंज को एक एक चीज बताओ, देखो हमने ये किया, हमने कैपिटल इशू की, हमने डिबेंचर इशू किए, हमने रिकॉर्ड डेट चेंज की, हमने इंटरेस्ट ये अलाउ किया। तो हर चीज का पहले किसको बताना पड़ेगा, स्टॉक एक्सचेंज क्यों बना, बताना पड़ेगा भाई, पूरा पब्लिक का पैसा लगा है। ओवरऑल पैसा किसका लगा है, पब्लिक का। और जब पूरा पैसा पब्लिक का लगा है तो उनको तो टेंशन होगी ना कि तुम क्या नया नया कर रहे हो, हमको हर एक चीज पहले बताओ, फिर जो करना है तब करना। क्या यहाँ तक बात समझ में आई? चलो, तो बोलते हैं बोर्ड मीटिंग होने वाली है। कौन सी मीटिंग होने वाली है? बोर्ड मीटिंग। बोर्ड मीटिंग के 5 दिन पहले फाइनेंशियल रिजल्ट दे देना। अब यहाँ क्या लिखा है, 5 डेज। बोर्ड मीटिंग के 5 दिन पहले फाइनेंशियल रिजल्ट क्या होने चाहिए, स्टॉक एक्सचेंज तक पहुंचने चाहिए। यहाँ पे फाइनेंशियल रिजल्ट हम वैसे तो क्या देते हैं, एनुअली देते हैं, याद है ना, अब भी ऊपर पड़ा था एनुअली। और जब एनुअली दोगे और फिर बोर्ड मीटिंग हो रही है तो ये फाइनेंशियल रिजल्ट कम से कम 5 दिन पहले किस तक पहुंचा दो, स्टॉक एक्सचेंज तक। फिर बोलता है कुछ लोग या बोलते हैं voluntary delisting by listed entity, एक एंटिटी खुद चाहती है कि मुझे अब लिस्टेड नहीं रहना, तो भी स्टॉक एक्सचेंज को कम से कम 2 वर्किंग डेज पहले तो बताओ बोर्ड मीटिंग होने वाली है, बोर्ड मीटिंग में क्या कारनामे करने वाले हो, स्टॉक एक्सचेंज को कम से कम 2 दिन पहले तो बता दो कि हम सोच रहे हैं कि डीलिस्ट हो जाए।
तो पांच दिन पहले फाइनेंशियल रिजल्ट जाने चाहिए, पांच दिन है यहाँ, यहाँ पे फिर से क्या कर दिया, two working days. Fund raise करना है, पहले स्टॉक एक्सचेंज को बताओ कि और पैसा बाहर से मंगवा रहे हो, राइट इशू कर रहे हो स्टॉक एक्सचेंज को बताओ, पब्लिक इशू कर रहे हो स्टॉक एक्सचेंज को बताओ। फिर कब बताना, ये सब अभी दो दिन पहले चल रहा है, कम से कम टू वर्किंग डेज पहले तो बताना ही पड़ेगा। डिक्लेयर करने वाले हो, रिकमेंड करने वाले हो डिविडेंड, या फिर बोनस सिक्योरिटी देने वाले हो, बायबैक करने वाले हो, एक काम करो ना, तुम ये समझो, शेयर तो बायबैक भी होते हैं, शेयर पे बोनस भी आता है, और शेयर का क्या होता है, राइट इशू भी होता है। तो सब तो कवर किए, शेयर का राइट इशू, शेयर का पब्लिक इशू, शेयर का बोनस, शेयर का बायबैक, और शेयर की जगह मैं बोलूँ सिक्योरिटी, किसी भी सिक्योरिटी पे bonus, buyback, public issue, right issue, सब कुछ कवर है। कम से कम दो दिन पहले किसको बताओ, स्टॉक एक्सचेंज को, कि बोर्ड मीटिंग में इसका डिस्कशन करने वाले हो, उसे भी तो पता चले कि तुम्हारी बोर्ड मीटिंग में चल क्या रहा है। फिर कुछ चीजों का ग्यारह वर्किंग डेज पहले ही बताना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि बड़ी बात होने वाली है, तभी तो बोल रहे ग्यारह दिन पहले बताओ। मैम कौन सी बड़ी बात? तुम तो शेयर होल्डिंग पैटर्न चेंज कर रहे हो, कुछ ऑल्ट्रेशन कर रहे हो, किसमें? सिक्योरिटी में। तुम्हारी नेचर ऑफ सिक्योरिटी सबको उस करो। पहले कन्वर्टेबल सिक्योरिटी इशू करते थे, अब बोल रहे हो आज से नॉन कन्वर्टेबल सिक्योरिटी ही इशू होगी। तो अगर तुम ऑल्ट्रेशन कर रहे हो नेचर या फॉर्म ऑफ सिक्योरिटी में तो थोड़ी बड़ी बात है। तो क्यों कर रहे हो, क्या कारण है, पहले स्टॉक एक्सचेंज को ग्यारह दिन पहले बताओ कि ऐसा कारण है। देखो भाई, एक कंपनी है ना, ये नॉर्मल है उसके लिए बोनस इशू करना, कंपनी के लिए बायबैक भी नॉर्मल है, राइट इशू करना भी क्या है नॉर्मल है, डिविडेंड डिक्लेयर करना भी नॉर्मल है। पर जब company nature and form alter करती है तो वो रिकंस्ट्रक्शन तो नहीं चल रहा है, तो कम से कम ऐसी चीजें तो पहले ही बताओ ना बोर्ड मीटिंग के पहले। तो यहाँ इलेवन अगेन क्या लिखा है, वर्किंग डेज। अब तक मुझे डे सिर्फ एक जगह दिखा फाइनेंशियल रिजल्ट में। और क्या करना है, तुम फिर से ऑल्ट्रेशन कर रहे हो, तुम समझो ऑल्ट्रेशन के लिए ग्यारह दिन है, कभी तुम्हें वहां याद नहीं आना, ऑल्ट्रेशन के यही दो पॉइंट्स है, ऑल्ट्रेशन के लिए ग्यारह वर्किंग डेज है। अब किस चीज का ऑल्ट्रेशन, तुम शेयर्स रिडीम नहीं करना चाहते, या फिर डिबेंचर रिडेम्पशन में ऑल्ट्रेशन है, या फिर जो इंटरेस्ट जिस दिन बांटते थे ना उस डेट को ही ऑल्टर कर रहे हो। पहले तुम तीस सितंबर और इकतीस मार्च को क्या करते थे, इंटरेस्ट देते थे, अब क्या ऐसी जरूरत आ गई कि जुलाई कर दिया इधर, यहाँ पे क्या कर रहे हो तुम जनवरी कर रहे हो। तो अगर तुम डेट ऑफ इंटरेस्ट पेमेंट का ऑल्ट्रेशन कर रहे हो तो बताओ पहले स्टॉक एक्सचेंज को, कहीं ऐसा तो नहीं तुम किसी तरह से किसी चीज का मिसयूज करने की कोशिश कर रहे हो इसलिए इंटरेस्ट की डेट में हेर हेरी फेरी कर रहे हो। तो यहाँ भी ग्यारह दिन पहले, तो इन शॉर्ट में बोलो तो ऑल्ट्रेशन वर्ड लिखा है तो ग्यारह दिन पहले तो बताओ।
अब ये बात किसकी हो गई, ग्यारह दिन पहले बताने की, कहाँ का फाइनेंशियल रिजल्ट हो गया, डीलिस्ट कर रहे हो, राइट इशू कर रहे हो, बोनस सिक्योरिटी दे रहे हो, या फिर क्या कर रहे हो, सिक्योरिटी का बायबैक कर रहे हो, या डिविडेंड डिक्लेयर कर रहे हो, ये सब केस में क्या चाहिए, दो दिन, दो दिन, दो दिन। जहां ऑल्ट्रेशन कर रहे हो वहां कितना चाहिए, ग्यारह दिन, ठीक है। फिर इसके बाद बोलते हैं अब फिर कुछ पहले बताना पड़ेगा, अब रिकॉर्ड डेट से पहले बताना है। यहाँ तुमने रिकॉर्ड डेट चेंज की है, date of payment of interest change किया, बोलते हैं ये जो रिकॉर्ड डेट है तुम्हारी, जिस दिन जनरली तुम क्या देते हो, इंटरेस्ट देते हो, बोलते हैं इससे सात दिन पहले, इससे भी सात दिन पहले क्या करना होगा, या फिर date of closure of transfer date, बोलता है कि ये रिकॉर्ड डेट से सात दिन पहले एज वेल एज ये रिकॉर्ड डेट से पांच दिन पहले इसको क्या करना होगा। रिकॉर्ड डेट अगर तुम चेंज करना चाहते हो या फिर तुम क्या दे रहे हो, इंटरेस्ट दे रहे हो, तो सात दिन पहले बता दो कि हम क्या करने वाले हैं, इंटरेस्ट बांटने वाले। फिर रिकमेंड और डिक्लेयर डिविडेंड, कैश और बोनस, और अगर तुम डिविडेंड डिक्लेयर करना चाहते हो, कैश दे रहे हो या बोनस दे रहे हो, तो पांच दिन पहले बताओ रिकॉर्ड डेट के। तो वो बोलता है कि अगर तुमने रिकॉर्ड डेट चेंज करनी है तो सात दिन पहले अनाउंस कर दो, ये हो रही हमारी रिकॉर्ड डेट, सात दिन पहले क्या बताओ, ये होगी हमारी रिकॉर्ड डेट, और पांच दिन पहले बता दो ये रहा डिविडेंड, ये रहा कैश, ये रहा बोनस। अब इसका रीजन क्या है, रिकॉर्ड डेट से सात दिन पहले लोगों को बताओगे तो लोग सोच तो ले कि ये वाली सिक्योरिटी खरीदनी भी है या नहीं। फिर दो दिन वेट करने के बाद पांचवें दिन बता देना इतना डिविडेंड डिक्लेयर किया। तो कम से कम रिकॉर्ड डेट के पांच दिन पहले डिक्लेरेशन होना चाहिए और सात दिन पहले बता देना ये रही आने वाली रिकॉर्ड डेट, इस दिन तक तुम्हें इंटरेस्ट डिविडेंड वगैरह बट जाएगा। लोगों को खरीदना होगा खरीद लेंगे शेयर्स। अब ये पहले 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 चल रहा था, यहाँ भी पहले, यहाँ भी पहले, यहाँ भी, यहाँ भी, सब जगह पहले, और सब जगह वर्किंग डे है एक्सेप्ट फाइनेंशियल रिजल्ट, वहां डेज लिखा है। अब बोलता है ये सारी जितने भी चेंजेस तुमने किए, जितनी भी करामात की है, ये सब वेबसाइट पे डालो, जैसे ही चेंज हुआ उससे दो दिन के अंदर डाल देना। अब चेंजेस के बाद है, ये सब प्रायर चल रहा था यहाँ पे, यहाँ सब चीजें क्या चल रही थी, पहले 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 पहले। अब बोल रहे जहां तुमने चेंजेस किए उससे दो दिन के अंदर वेबसाइट पे घोषित कर देना ये रहे चेंजेस। आई बात समझ में? तो तुम्हें समझ में आया LODR में जरूरी क्या है, कंप्लाइंसेस जरूरी हैं, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कितने होने चाहिए, किस पे डिपेंड करेगा, तो उस पे डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। But the thing is free के क्वेश्चन बोलते हैं ना, फ्री के मार्क्स जो है ये LODR और सेबी देता है, ठीक है। और बच्चे जनरली सेबी क्यों छोड़ के जाता है डोंट नो, जबकि वो सिर्फ एक घंटे का चैप्टर है।
अब अलग अलग कमिटी, इस पे मैं तुम्हें एक चार्ट बताऊंगी, लिख के दूंगी, वो साथ साथ में नोट करना जब मैं बोलूं। कमिटी तुमने मेरे साथ पढ़ी है, ऑडिट कमिटी होती है, नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमिटी होती है, स्टेक होल्डर्स रिलेशनशिप कमिटी होती है, बस एक नई हो गई तुम्हारी रिस्क मैनेजमेंट कमिटी जो वहां पे आगे मीटिंग वाले चैप्टर में नहीं दी है। अब यहाँ पे बोलता है कि ऑडिट कमिटी हर लिस्टेड कंपनी को चाहिए। या वहां पे भी याद है मीटिंग चैप्टर में पढ़ा था कि ऑडिट कमिटी तो हर लिस्टेड कंपनी को चाहिए, और साथ में बताओ और क्या है, अगर पब्लिक कंपनी हुई तो क्या था, बोलो, लिमिट याद है? बिना देखे बोलो, याद है लिमिट कि नहीं? आवाज नहीं आ रही। सुमित याद है?
मैंने तो पढ़ा ही नहीं अभी, याद नहीं है।
मैम पेड अप शेयर कैपिटल दस करोड़ था उसका।
और सा... अरे सुनो, तुम इतना दिमाग नहीं लगाना। जो लिमिट इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की है वही लिमिट ऑडिट कमिटी की है, कोई चेंज नहीं है।
हाँ हम्म।
तो तुम्हें सिर्फ एक याद रखनी है ऑडिट कमिटी की लिमिट, तो वो ऑटोमेटिकली किसकी है तुम्हारी, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर।
ठीक है। पब्लिक कंपनी।
और जो limit audit committee independent director की वो किसकी है, नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमिटी। तीनों एक चल रही है, ठीक है। तो एक याद रखोगे तो बाकी की ऑटोमेटिक पता है कि यही है। तो अब बोलते हैं कि हर एक लिस्टेड कंपनी को ऑडिट कमिटी चाहिए, मिनिमम तीन डायरेक्टर तो चाहिए भाई, लेकिन डायरेक्टर्स कितने, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स में कितने होना चाहिए, two third. Two third of the directors क्या, क्या चाहिए तुमको, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर चाहिए। अब मुझे मीटिंग में क्या लिख के रखा है, क्या वहां पे भी टू थर्ड लिखा है कि डायरेक्टर्स मेजोरिटी लिखा है कि two third of the director लिखा है?
इसमें
मैम एक बार फिर से रिपीट करना किसमें?
ऑडिट कमिटी वहां पे भी अपन ने पढ़ी है, है ना? कहाँ पे पढ़ी है, जहाँ पे लिस्टेड कंपनी और उस पे LODR रेगुलेशंस नहीं लगते। यहाँ पे बोलता है कि LODR लग रहे तो उस ऑडिट कमिटी में तीन तो कम से कम डायरेक्टर चाहिए, ठीक है। वहां पे भी यही लिखा है मिनिमम कितने डायरेक्टर होने चाहिए, तीन डायरेक्टर होना चाहिए। यहाँ पे लिखता है इंडिपेंडेंट टू थर्ड होने चाहिए, वहां कितना लिखा है कि इंडिपेंडेंट कितने होने चाहिए, याद है कि नहीं? वन थर्ड है, टू थर्ड है, मेजोरिटी है या फिर मिनिमम थ्री है, क्या लिखा है?
मेजोरिटी। नहीं याद, नहीं तो अब तक आंसर आ ही जाता। चलो तो यहाँ पे याद रखना, क्या याद रखना, अब मैं कंपैरिजन करके तुमको लिखते लिखते करवा रही हूँ, audit, remuneration, stakeholders and risk management committee, साथ साथ में इसको थोड़ा नोट करते जाना।
तो अब अपन इसमें क्या लिखेंगे, ओवरऑल कि लिस्टेड का क्या होने वाला है, अनलिस्टेड का क्या। तो अगर हम ऑडिट कमिटी की बात करें सबसे पहले, तो ऑडिट कमिटी में मिनिमम मेंबर्स कितने बोले दोनों जगह, ठीक है। तो अभी अपन क्या कर रहे हैं, दोनों जगह के मिनिमम मेंबर्स कितने बोल के रखे हैं। तो अगर ऑडिट कमिटी लिस्टेड है तो भी बोलता है मिनिमम मेंबर्स तीन होने चाहिए। मैम ऑडिट कमिटी अनलिस्टेड है तब भी बोला है कि तीन मिनिमम मेंबर्स तो चाहिए ही चाहिए। अब ये मिनिमम मेंबर्स कैसे होंगे, कंसिस्ट ऑफ, कंसिस्ट ऑफ, तो बोलते हैं मिनिमम मेंबर कौन से होंगे तुम्हारे, बोलते हैं एग्जीक्यूटिव प्लस नॉन एग्जीक्यूटिव दोनों चाहिए। यहाँ भी एग्जीक्यूटिव प्लस नॉन एग्जीक्यूटिव दोनों चाहिए, कोई भेदभाव नहीं है। फिर यहाँ पे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स कितने होने चाहिए, तो यही तो फर्क है। ये बोलता है listed two third of the directors to be independent, two third of the directors to be independent, और यहाँ पे क्या बोला है, मेजॉरिटी। ये पॉइंट ऑफ डिफरेंस है। यहाँ पे क्या बोला है, majority of the directors independent होना चाहिए, ये अनलिस्टेड कंपनी बोलती है। मैम अगर LODR के रेगुलेशन नहीं लग रहे तो, LODR के रेगुलेशन नहीं लग रहे तब भी तुम कहाँ जाओगे, मेजॉरिटी पे। आर यू गेटिंग? LODR सिर्फ लिस्टेड कंपनी पे लगता है, और वो लिस्टेड कंपनी जिसमें वो स्पेसिफाइड, याद है, सिक्योरिटीज है। तो यहाँ पे अनलिस्टेड बोलो या फिर वो लिस्टेड कंपनी जिनमें वो सिक्योरिटीज ही नहीं है, जो चांसेस बहुत कम होंगे, लेकिन हाँ अगर वो सिक्योरिटीज नहीं है तब भी तुम कहाँ कवर हो जाओगे, इधर। फिर इसके बाद बोलता है चेयरपर्सन कौन होना चाहिए, यहाँ पे चेयरमैन कौन होना चाहिए, चेयरपर्सन कौन होना चाहिए, तो बोलते हैं कि जो तुम्हारा चेयरमैन होगा, हमारी लिस्टेड कंपनी में लिख के रखा है स्पेसिफिकली कि यहाँ की ऑडिट कमेटी का चेयरपर्सन कौन होना चाहिए, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए। और यहाँ पे एनीवन, एनीवन मतलब एनी डायरेक्टर, ऑब्वियसली कोई भी डायरेक्टर हो सकता है, एग्जीक्यूटिव, नॉन एग्जीक्यूटिव, इंडिपेंडेंट, कोई भी। तो एनी डी लिखा है मतलब कोई भी डायरेक्टर, ठीक है, आया।
क्वेश्चन में अपने अगर सीधा दिया हुआ रहेगा, ये LODR का कुछ नहीं दिया हुआ रहेगा और तो वन थर्ड ही करेंगे, फिर वन थर्ड करेंगे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर।
नॉर्मल अप्लाई करना है। जब तक वो नहीं बोले ना कि LODR, हाँ तब मैं, हाँ जब तक वो कुछ नहीं बोलेंगे तब तक तुम LODR REGULATION पे नहीं जाओगे, मेजोरिटी पे ही रहोगे। जब उन्होंने बोला LODR तभी LODR REGULATION एप्लीकेबल।
नहीं नहीं, लिस्टेड में वन थर्ड हो जाएगा ना, मेजोरिटी नहीं होगा ना।
नहीं नहीं, लिस्टेड में 2/3 ही है, वहाँ भी यहाँ भी, दोनों जगह।
तो ठीक।
ठीक है, फिर आते हैं स्टेक होल्डर्स कमिटी पे। कितने मेंबर्स चाहिए भाई स्टेक होल्डर कमिटी में मिनिमम? यहाँ भी 3, यहाँ भी 3, कोई भेदभाव नहीं। यहाँ भी executive plus non executive director, यहाँ भी executive plus non executive director, कोई फर्क नहीं है। यहाँ पे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कितने चाहिए? ये बोलता है 50% चाहिए भैया इंडिपेंडेंट। यहाँ भी वही बोलता है, कोई भेदभाव है ही नहीं। ठीक है, यहाँ पे मैम चेयरपर्सन कौन होना चाहिए? यहाँ पे फिर से बोला है, यहाँ इंडिपेंडेंट डायरेक्टर चेयरपर्सन चाहिए, यहाँ पे एनी डी। तो मैं ऐसा कुछ कर दूँ जहाँ जहाँ डिफरेंस है उसको हाईलाइट कर दे तो वो ज्यादा अच्छा रहेगा। तो ये क्या है मेरा इंडिपेंडेंट डायरेक्टर पे यहाँ डिफरेंस आ रहा है और यहाँ पे चेयरपर्सन में इनका डिफरेंस आ रहा है, बाकी सब तो एक जैसा चल रहा था। तो ये दो पॉइंट क्या है, लिस्टेड अनलिस्टेड के अलग चल रहे हैं। फिर इसके बाद रेम्यूनरेशन कमेटी की बात करें तो रेम, एक सेकेंड ना, छोटी सी मिस्टेक हो गई है, इसको हटा के तुम्हारा पूरा गलत नहीं होगा, तुम सिर्फ नाम चेंज कर लो, यहाँ पे कर लो रेम्यूनरेशन कमेटी और ये वाली तुम्हारी हो जाएगी स्टेक होल्डर। ठीक है, चलो तो ये हो गया तुम्हारा, यहाँ पे भी 3, यहाँ पे भी 3। अब जब तुम्हारी रेम्यूनरेशन कमेटी होगी ना, तो रेम्यूनरेशन कमेटी में तुम्हारा सिर्फ नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर चाहिए इनको। It should consist of only non executive director. ये यहाँ पे एग्जीक्यूटिव हटा लेना, ठीक है। अब स्टेक होल्डर कमिटी कोई डिफरेंस नहीं, यहाँ भी 3, यहाँ भी 3।
यहाँ पे भी executive plus non executive director चाहिए, यहाँ भी executive plus non executive director चाहिए, कोई भेदभाव नहीं। यहाँ पे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर चाहिए, यही स्टेक होल्डर कमिटी में कोई इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। चेयरपर्सन यहाँ नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर चाहिए और यहाँ पे एनी डी। तो यहाँ डिफरेंस कहाँ पे अराइज हुआ हमारा, यहाँ पे। फिर इसके बाद रिस्क मैनेजमेंट कमेटी, तो बोलता है रिस्क मैनेजमेंट कमेटी पहली बात तो लिस्टेड कंपनी की आगे कुछ दी नहीं है। रिस्क मैनेजमेंट कमेटी जो है तुम्हारी लिस्टेड कंपनी के लिए कुछ स्पेसिफाई ही नहीं किया कि नंबर ऑफ मेंबर्स कितने होने चाहिए, नहीं। और अनलिस्टेड के लिए तो एप्लीकेबल ही नहीं है, कहीं भी तुमने मीटिंग वाले चैप्टर में पढ़ा भी नहीं होगा रिस्क मैनेजमेंट कमेटी। तो यहाँ पे स्पेसिफाई नहीं किया, मैं क्रॉस करने की जगह स्पेसिफिकली लिखूं नॉट स्पेसिफाइड, तो याद रहेगा बाद में, नॉट स्पेसिफाइड, कुछ नहीं बताया भैया कितने मिनिमम नंबर चाहिए, इसका मतलब डिस्क्रिप्शन ऑफ द बोर्ड, तुम डिसाइड कर लो। यहाँ पे कौन होने चाहिए, तो बोलते हैं मेजॉरिटी लोग जो होना चाहिए, मेजॉरिटी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होना चाहिए, मतलब यहाँ डायरेक्टर के अलावा दूसरे लोग भी आ सकते हैं रिस्क मैनेजमेंट कमेटी में, लेकिन मेजॉरिटी किसकी चाहिए, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की। फिर इसके बाद ma'am independent director not specify, NS means कुछ स्पेसिफाई नहीं करके रखा, तो चेयरपर्सन कौन होगा, सीनियर एग्जीक्यूटिव, ये तुम्हारा क्या होगा, चेयरपर्सन। सीनियर एग्जीक्यूटिव कौन होगा तुम्हारा, चेयरपर्सन। कर लिया। तो ये ओवरऑल पता है क्या है, अब अपन उसको पढ़ेंगे ना थ्योरी वाइज एग्जाम में, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जाने से पहले इसको देख जाना तो तुम्हारा कंपाइल वे में सब कुछ हो जाएगा।
हाँ, यस मैम।
अब इसको देखते हैं क्या वही है। देखो यहाँ पे मिनिमम थ्री मेंबर्स, यहाँ पे तीन नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जैसा वहां लिखा है, यहाँ पे फिफ्टी परसेंट बोले ना independent director nomination remuneration committee में, तो अपन ने ऑलरेडी क्या कर लिया, लिस्टेड के भी देख लिया और आगे वाले चैप्टर के उसी के कंपैरिजन में जैसा मैंने कहा था ना लिखवाऊंगी, तो वैसा कि वैसा उसको लिखवा दिया। तो now it comes to only reading. अब यहाँ बोलते हैं ऑडिट कमेटी की कितनी मीटिंग, चार, फिर से वही गैप कितनी, एक सौ बीस, इससे ज्यादा गैप नहीं चाहिए। यहाँ पे कोरम कितना, quorum one third of the total member और टू, which एवर इज लेस, लेकिन कम से कम मिनिमम दो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर तो चाहिए ही चाहिए, क्योंकि ऑडिट कमिटी, ऑडिट कमिटी मतलब जो ऑलरेडी चीजें देख रही है, तो उसमें तो कम से कम कोरम में दो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर तो आने चाहिए।
दो इंडिपेंडेंट
फिर नॉमिनेशन कमेटी में साल में कितनी मीटिंग करनी है, सिर्फ एक मीटिंग कर लो। तो यहाँ भी मैंने मीटिंग के आगे मीटिंग वीटिंग करके कोशिश की कि तुमको यहीं आमने सामने पता चल जाए, इसकी चार मीटिंग होती है, इसकी एक मीटिंग होती है। यहाँ पे भी कोरम क्या है सेम, पर यहाँ सिर्फ एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए। ऑडिट कमेटी में दो चाहिए कोरम में, यहाँ पे कितने चाहिए, एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर चाहिए। स्टेक होल्डर कमेटी में मिनिमम एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तीन डायरेक्टर होना चाहिए, तीन में से एक क्या चाहिए, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर चाहिए, और मीटिंग साल में एक बार होगी। एक बात बोलूं, सिर्फ ऑडिट कमेटी की चार बार मीटिंग हो रही है, सब जगह एक ही बार मीटिंग है, हर जगह मीटिंग एक बार हो रही है। याद क्या रखना है, तुम्हारा इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कोरम में यहाँ दो चाहिए, यहाँ पे एक चाहिए, यहाँ तो चाहिए ही एक लौता इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, कोरम की तो बात भी नहीं है। और यहाँ पे majority of the members director होना चाहिए, यहाँ दूसरे लोग भी आ सकते हैं इस कमेटी में, लेकिन मेजोरिटी सिर्फ डायरेक्टर की चाहिए, और चेयरपर्सन भी कौन होना चाहिए, डायरेक्टर। जो ऑलरेडी टेबल में लिखा है ना, वही चीज यहाँ पे क्या करके रखी, इस फॉर्म में भी अपन ने लिखी है। अब तुमको बोला था क्या कि वो कुछ आएगा मटेरियल सब्सिडरी, तो मटेरियल सब्सिडरी का मतलब क्या, मटेरियल सब्सिडरी मतलब जिसका अगर आप ओवरऑल कंसोलिडेटेड इनकम निकालो या कंसोलिडेटेड नेटवर्थ निकालो, अब कंसोलिडेशन समझ रहे हो, ग्रुप एंटिटी, ग्रुप एंटिटी, अब ये सब्सिडरी की जो इनकम है ओवरऑल ग्रुप एंटिटी की इनकम से 20% से ज्यादा निकल रही है, मटेरियल है ना। ओवरऑल ग्रुप की इनकम करके ये अगर अकेली 20% से ज्यादा इनकम या 20% से ज्यादा की नेटवर्थ रखती तो यही तो मटेरियल है अपने लिए, इंपॉर्टेंट मटेरियलिटी कॉन्सेप्ट। तो कहीं ये बेंचमार्क तो नहीं सेट कर दिया, ये है बेंचमार्क मटेरियलिटी देखने के लिए। तो इसको बोलते हैं तुम्हारा मटेरियल सब्सिडरी। इसका मतलब एक लिस्टेड एंटिटी पे तो LODR है, उसकी अनलिस्टेड, अनलिस्टेड मटेरियल सब्सिडरी पे भी क्या है, LODR. और मैम उसकी लिस्टेड सब्सिडरी तब तो लगेगा ही ना LODR, तब तो बात ही नहीं करनी, मुझे तो अनलिस्टेड में मटेरियल सब्सिडरी चेक करना होता है। आया? अब कुछ कंप्लायंसेस यहाँ भी है, तो बोलता है एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कम से कम एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कॉमन होना चाहिए, किसमें, तुम्हारी होल्डिंग कंपनी और अनलिस्टेड मटेरियल सब्सिडरी दोनों में एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कॉमन चाहिए। क्यों कॉमन चाहिए भाई? ये इधर भी देखे लिस्टेड कंपनी में क्या कारनामे चल रहे हैं और अनलिस्टेड मटेरियल सब्सिडरी में क्या चल रहे हैं, तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर एक कॉमन चाहिए बस।
तो अगेन पॉइंट ऑफ एमसीक्यू, कितने कॉमन डायरेक्टर्स इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होने चाहिए, पॉइंट टू बी नोटेड, कितने कॉमन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर चाहिए उसको। फिर बोलता है ये जो मटेरियल सब्सिडरी है ना, ये not dispose share in material subsidiary, ये जो होल्डिंग कंपनी है, मेन कंपनी है, ये इस मटेरियल सब्सिडरी में किसी भी कीमत पे अगर ऐसे सेल कर रही है अपनी शेयर होल्डिंग, अपनी शेयर होल्डिंग ऐसे रिड्यूस कर रही है कि उसका कंट्रोल ही नहीं रहेगा उसके बाद, या फिर पचास परसेंट से नीचे आना चाहती है, या तो किससे नीचे आना चाहती है सुमित ध्यान इधर, फिफ्टी परसेंट से नीचे आना चाहती है, या फिर ऐसे अपने शेयर्स को खो रही है कि कंट्रोल भी नहीं रहेगा, तो भाई उसको तो स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, तब जाके ऐसी मटेरियल सब्सिडरी में आप अपना कंट्रोल खो सकते हो। तो दिस इज रिक्वायरमेंट। LODR बोलता है कि पहले स्पेशल रिजोल्यूशन पास करके ऐसे मटेरियल सब्सिडरी से क्या करो, अपना पैसा वापस निकालो। मटेरियल क्यों है, वही हो गया ना, एक तो इनकम अच्छी खासी है और दूसरा तुमने इसमें होल्डिंग रखी है ना, लिस्टेड कंपनी तुम्हारी तो होल्डिंग ऐसी कंपनी में, तुम समझो ना, ये क्या है होल्डिंग कंपनी, ये क्या है सब्सिडरी, ये अनलिस्टेड जरूर है पर इसने फिफ्टी परसेंट से ज्यादा अपनी कमाई इधर ही रखी है ना, होल्डिंग इसमें ही करके रखी है, तो ऑटोमेटिकली लिस्टेड कंपनी के शेयर्स यहाँ पे ना, ठीक है। और फिर ये सब्सिडरी ओवरऑल ग्रुप का बीस परसेंट से ज्यादा तो इनकम कमा रही है, नेटवर्थ रख रही है, तो वो सब्सिडरी समझ रहे हो इनडायरेक्टली तो लिस्टेड पे ही आ रही है ना वो। तो इसीलिए बोलते हैं कि तुमको अगर यहाँ पे पचास परसेंट से कम करना है शेयर्स या फिर डिस्पोज करना है तो कंपलसरी स्पेशल रिजोल्यूशन चाहिए और एक कॉमन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हमको चाहिए। या फिर तुम असेट्स को लीज पे देना चाहते हो, डिस्पोज करना चाहते हो, सेल करना चाहते हो, sale dispose lease, sale dispose lease, SDL करना चाहते हो, बीस परसेंट से ज्यादा असेट, वही unlisted subsidiary, unlisted material subsidiary की जो असेट है उसको अगर तुम सेल कर रहे हो, मतलब तुम समझो या तो तुम अपने शेयर होल्डिंग हटा रहे हो या फिर उसकी असेट्स को बेच रहे हो, उसके असेट्स को डिस्पोज कर रहे हो, उसके असेट्स को क्या कर रहे हो तुम लीज पे दे रहे हो, तो भैया बीस परसेंट से ज्यादा असेट को ऐसा कर रहे हो तो स्पेशल रिजोल्यूशन क्यों? यही तो देखो नेटवर्थ का बीस परसेंट, हर जगह बीस परसेंट से ज्यादा है तो इनको स्पेशल रिजोल्यूशन तो चाहिए ही चाहिए। आइए बात समझ में? तो ये है तुम्हारे compliances with respect to material subsidiary, material subsidiary से रिलेटेड कंप्लायंसेस है, ठीक है। फिर और क्या करना होगा इस अनलिस्टेड सब्सिडरी के रिस्पेक्ट में, तो बोलता है ये जो ऑडिट कमेटी तुमने बनाई ना होल्डिंग कंपनी, तुमको ये सारी की सारी, सारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट सारी की सारी अनलिस्टेड सब्सिडरी के देखने होंगे। यहाँ क्या मटेरियल लिखा है? नहीं, यहाँ बोल रहा है ऑडिट कमेटी जो होल्डिंग कंपनी की होगी वो अपनी सारी सब्सिडरी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट चेक करेगी, ये उसकी रिक्वायरमेंट है।
Minutes of the board meeting of subsidiary company, subsidiary company की बोर्ड मीटिंग में क्या होगा, review at board meeting of holding company. Holding company की जब बोर्ड मीटिंग होगी तो ये सारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट रिव्यू किए जाएँगे और ये चीज मिनट्स में आनी चाहिए कि हाँ भैया हमने सब्सिडरी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट चेक किए हैं। Management to bring notice of board of holding company, management to bring notice of the board of holding company all significant transactions and arrangement entered into by unlisted subsidiary. Unlisted, uh, subsidiary ने कोई बहुत बड़े ट्रांजैक्शन किए या अरेंजमेंट किए तो होल्डिंग कंपनी को बताना पड़ेगा। इन शॉर्ट ये बोल रहे हैं कि तुमको कुछ भी बड़ा होता है, सिग्निफिकेंट होता है, डिफाइन नहीं किया सिग्निफिकेंट क्या, बट हाँ लगता है कि कोई बड़ा ट्रांजैक्शन किया है तो फिर होल्डिंग कंपनी को बता दो कि ऐसा करके रखा है। एंड ये है तुम्हारा LODR। है कुछ नहीं पर बहुत कुछ है क्योंकि रटना बहुत है इसमें।